नमस्कार दोस्तों, सर्दियों में पराठे खाना किसे पसंद नहीं है। आज हम बनाएँगे मटर के पराठे। चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कप गेहूँ का आटा छान के लिया है, दो कप मटर धुले हुए, एक चम्मच तेल, एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा हरा धनिया कटा हुआ, एक प्याज कटा हुआ, एक चम्मच अदरक कटा हुआ, एक चम्मच लहसुन कटा हुआ, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। सबसे पहले हम आटा लगा लेंगे। इसके लिए हम एक बाउल में आटा लेंगे, उसमें तेल डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका नरम आटा गूँथ लेंगे। देखिए, आटा गूँथ कर तैयार है। अब हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए ढककर रख देंगे ताकि आटा अच्छी तरह से सेट हो जाए। मैंने कढ़ाई पहले से ही गर्म होने रख दिया था। अब मैं इसमें दो से तीन चम्मच तेल डालूँगी। मैंने यहाँ गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखा है। अब मैं इसमें प्याज डालकर भून लूँगी। अब मैं इसमें कटा हुआ लहसुन और कटा हुआ अदरक डालकर भून लूँगी। हमें इसे गोल्डन होते तक के भूनना है। देखिए, प्याज, अदरक, लहसुन गोल्डन हो चुका है। अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे और उन्हें भी भून लेंगे। अब इसमें हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर और काली मिर्च पाउडर डालकर इसे अच्छी तरह से भून लूँगी। अब मैं इसमें धुले हुए मटर के दाने डालूँगी। और इसे भी अच्छी तरह से भून लूँगी। अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालूँगी और इसे भी अच्छी तरह से मिला लूँगी ताकि मटर अच्छी तरह से पक जाए।
अब हम इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए पकने देंगे ताकि मटर अच्छी तरह से पक जाए। देखिए, अब हम खोलकर देखेंगे मटर अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब मैं इसमें हरा धनिया डालूँगी और उसे भी अच्छी तरह से मिला लूँगी। हरा धनिया डालने के बाद अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे हल्का ठंडा कर लेंगे। मटर हल्का ठंडा हो चुका है, अब हम मिक्सर जार में इसे पीस लेंगे। पीसते समय हमें पानी नहीं डालना है। देखिए, मटर का मिश्रण पीसकर तैयार है। मैंने इसे एकदम महीन नहीं पीसा है, थोड़ा दरदरा रखा है। देखिए इस प्रकार से। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। इसी प्रकार सारे मटर के मिश्रण को पीस लेंगे। अब हम आटे को खोलकर देखेंगे। देखिए, आटा सेट हो चुका है और मटर का भी मिश्रण पीसकर तैयार है। अब मैं पराठे बनाऊँगी। इसके लिए मैं आटे की लोई ले रही हूँ और इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाऊँगी। अब हम इसे हाथों से थोड़ा सा फैला लेंगे और अंदर साइड हम थोड़ा सा मोटा रखेंगे और बाहर साइड हम थोड़ा पतला रखेंगे। अब हम इसमें मटर का मिश्रण रखेंगे। देखिए, इस प्रकार से मैं थोड़ा सा इसे गोल शेप में दे रही हूँ और आटे के बीच में रख के अब हम इसे बंद कर देंगे। इस प्रकार से इसे बंद करके इसे हल्का सा दबा लेंगे। हल्का सा हमें दबाते हुए अब हम इसमें आटा लगाकर इसे बेल लेंगे। हल्का सा दबा लेंगे। देखिए इस प्रकार से, ताकि मिश्रण अच्छी तरह से सेट हो जाए। देखिए इस प्रकार से हमें बेल लेना है। इसी प्रकार हम सभी पराठों को बेलकर तैयार कर लेंगे। मैं आपको मिश्रण भरने का एक और तरीका बताती हूँ। चाहे तो आप पहले तरीके से बनाएँ, चाहे दूसरे तरीके से बनाएँ। अब मैं इसे हाथों से थोड़ा सा फैला लूँगी और हल्का सा बेल लूँगी। इसे भी हम बीच में मोटा रखेंगे और किनारों पर पतला रखेंगे। अब हम इसमें मिश्रण भरेंगे। देखिए इस प्रकार से गोल करके अब हम इसमें बीच में मिश्रण भरेंगे और इसे मोदक जैसे हम बंद कर लेंगे। एक्स्ट्रा आटे को निकाल लेंगे। अब हम इसे हल्का सा दबा लेंगे। देखिए इस प्रकार से।
अब हम इसमें सूखा आटा लगाकर इसे हल्का सा दबा लेंगे। देखिए इस प्रकार से, ताकि मिश्रण अच्छी तरह से सेट हो जाए। अब हम इसे बेल लेंगे। देखिए पराठा बेलकर तैयार है। अब हम इसे सेक लेंगे। मैंने तवा पहले से ही गर्म होने रख दिया था। तवा गर्म हो चुका है। अब हम पराठा डालकर सेक लेंगे। मैंने यहाँ गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखा है। अब हम पराठे को पलट लेंगे। अब मैं इसमें तेल डालकर इसे पलटते हुए सेक लूँगी। चाहे तो आप इसमें घी लगाकर भी सेक सकते हैं। मैं दूसरे तरफ भी तेल लगा लूँगी। हमें अच्छी तरह से तेल लगाकर इसे सेक लेना है। हम इसके किनारों में भी तेल डालेंगे। अब हम इसे हल्का सा दबाते हुए सेक लेंगे ताकि किनारों से भी अच्छी तरह से ये सेक जाए। दो से तीन बार हम इसे पलटते हुए अच्छी तरह से सेक लेंगे। देखिए मटर के पराठे बनकर तैयार है। इसी प्रकार हम सभी पराठे सेक लेंगे। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यदि मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।